दोस्तों, बेल्ट्रॉन की ओर से रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू की गई है, जिसमें अभी मात्र प्रोग्रामर के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया होंगे। जो भी छात्र बेल्ट्रॉन न्यू रजिस्ट्रेशन की इंतजार कर रहे, बहुत जल्द दो मंथ के भीतर ही न्यू रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया आप लोग को देखने को मिलेगा। अभी बेल्ट्रॉन जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू करने वाले हैं, ऑनलाइन आवेदन बारह छः दो हज़ार तेईस से शुरू होने वाले हैं। यहाँ पे आप लोग समय लेंगे, सिर्फ अभी प्रोग्रामर के लिए लिंक एक्टिव किया जाएगा। ठीक, आगे यहाँ पे समय लेंगे, सिलेबस क्या रहने वाले हैं, ऑनलाइन आवेदन किस तरह से करेंगे, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। ये लेटर 2 जून 2023 को जारी किया गया Bihar state electronic development corporation Beltron Bhawan, Beltron प्रोग्रामर हेतु ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया। यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है, Bihar state electronic development corporation limited Beltron man power agency के माध्यम से राज्य सरकार के विभागों, कार्यालय, निकायों को मेन पावर एजेंसी के माध्यम से कंप्यूटर तकनीकी कर्मियों, प्रोग्रामर सहित की सेवा संविदा के आधार पर उपलब्ध कराई जाती है। ये जो जॉब है ये संविदा आधारित जॉब है, कॉन्ट्रैक्ट वाले, इस पर आप लोग आवेदन करके जॉब ले सकते हैं। ठीक, यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है उपयुक्त अभ्यर्थियों का registration Bihar state electronic development corporation limited द्वारा सीबीटी आधारित दक्षता परीक्षा में सफल होने के उपरांत चयन योग्य अभ्यर्थियों की सूची पैनल निगम की मेन पावर एजेंसी को उपलब्ध करा दी जाती है। वर्तमान में बेल्ट्रॉन द्वारा प्रोग्रामर की सूची पैनल तैयार की जाती है। विभागों द्वारा अलग अलग समय में अधियाचना मांग के अनुसार इसी सूची पैनल से चयनित सेवा प्रदाता द्वारा डेवलपमेंट आदि द्वारा किया जाता है। प्रोग्रामर के लिए अर्हताएं, शर्तें एवं आवश्यक सूचना निम्न प्रकार है। इस पर जो वैकेंसी निकाले जाएंगे, इसमें जो भी छात्र ऑनलाइन आवेदन करेंगे और सीबीटी क्वालिफाई करेंगे, उसके बाद जो पैनल तैयार होंगे, आप लोग का जो ज्वाइनिंग मिलेंगे, जहाँ पे अधियाचना जाते हैं बेल्ट्रॉन से, जहाँ से भी अधियाचना जाएंगे, अधियाचना का मतलब हो गया जहाँ से मांग होते हैं प्रोग्रामर के लिए जो भी विभाग में, तो आपको बेल्ट्रॉन द्वारा ज्वाइनिंग मिल जाएंगे। ठीक, ये सूची जो तैयार किए जाएंगे बेल्ट्रॉन के द्वारा ही ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। सीबीटी एग्जाम होंगे, टाइपिंग होंगे। आगे यहाँ पे समय लीजिए, सबसे पहला शैक्षणिक योग्यता क्या रखे जाएंगे, यहाँ पे समय लेंगे। शैक्षणिक योग्यता निर्धारित योग्यता बीटेक वाले छात्र, एमसीए वाले छात्र और, और बीएससी में जो भी छात्र इंजीनियरिंग कर चुके हैं, एमएससी IT जो भी कर चुके हैं, उन्हीं सब छात्रों के लिए ये मौका दी जाएगी। ठीक, प्रोग्रामर के लिए। और, और यहाँ देखिए एज का जो क्राइटेरिया रखा गया है, दिनांक एक आठ दो हज़ार तेईस को न्यूनतम इक्कीस वर्ष और अधिकतम साठ वर्ष तक के छात्र इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ठीक, और आरक्षण के लिए यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है सभी अध्याचों के राज्य सरकार की आरक्षण नीति का पालन किया जाएगा तथा रोस्टर के अनुसार अभ्यर्थियों को प्रेषित कराया जाएगा। और यहाँ पे देखिए सेवा शर्त के बारे में बताया जा रहा है, निर्धारित सेवा शर्तों के साथ अभ्यर्थी चयनित सेवा प्रदाता के माध्यम से एकारनामा करेंगे। चयनित सेवा प्रदाता द्वारा प्रेषित अभ्यर्थी बेल्ट्रॉन से अधियाचना करने वाले कार्यालयों में उनकी आवश्यकता अनुसार तथा उनके नियम एवं शर्त के आधार पर सेवा शर्तों पर करेंगे। इसमें साफ तौर पर जानकारी दी गई है, जो भी छात्र का पैनल बनते हैं उसके बाद जहाँ से भी अधियाचना आएंगे तो वहाँ पे आप लोग को जो भी कार्यालय से अधियाचना आएंगे तो वहाँ पे आप लोग को ज्वाइनिंग करवाएंगे। और यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है Bihar state electronic development corporation Beltron के लिए रजिस्ट्रेशन के इच्छुक अभ्यर्थी Bihar state electronic development corporation बेल्ट्रॉन के वेबसाइट इतना इतना है यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए दिनांक बारह छः दो हज़ार बाईस सोमवार से उपलब्ध लिंक के माध्यम से ये रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पे 2022 है लेकिन 2023 होना चाहिए, मिस्टेक से 2022 हो गया है, ठीक। और यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है रजिस्ट्रेशन हेतु सभी अभ्यर्थियों को रजिस्ट्रेशन शुल्क के रूप में एक हज़ार दे होगा तथा केवल बिहार राज्य के स्थायी निवासी महिला अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति दिव्यांग अभ्यर्थी चालीस प्रतिशत या उससे अधिक के लिए अढ़ाई सौ रुपया रखा गया है। इसमें साफ तौर पे जानकारी दी गई है जो भी छात्र रजिस्ट्रेशन करेंगे तो ईबीसी और बीसी वन और जनरल कैटेगरी से जितने भी आते हैं सबको एक हज़ार रुपया देना होगा रजिस्ट्रेशन चार्ज, और एस सी एस टी महिला जो भी आते हैं उसको अढ़ाई सौ रुपया रखा गया, ठीक। तो फीस इतना रखा गया। और यहाँ पर देखिए क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रखे जाएंगे और एमसीक्यू का पैटर्न क्या रहने वाले। यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है अभ्यर्थियों की चयन परीक्षा प्रकार सीबीटी आधारित एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन परीक्षा होगी। इस परीक्षा में कुल सौ वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे, प्रत्येक प्रश्न के एक अंक दिए जाएंगे, जिसमें निगेटिव मार्क का प्रावधान नहीं है। दक्षता परीक्षा I N G O IGNOU के एम सी एस सिलेबस के आधार पर होगी। चयन हेतु कट ऑफ मार्क निर्धारित किया जाएगा, जिसमें बिहार के अस्थायी निवासी महिला अनुसूचित जनजाति एवं जनजाति के दस प्रतिशत की तथा दिव्यांग अभ्यर्थियों को पंद्रह प्रतिशत अधिकतम मान दी जाएगी। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हेतु पूरे भुगतान के साथ करने की अंतिम तिथि सत्ताईस छः दो हज़ार तेईस तक है। यहाँ पर देखिए शुद्ध शुद्ध लिखा गया है सत्ताईस छः दो हज़ार तेईस। ऑनलाइन आवेदन जो होंगे इसमें यहाँ पे समय लेंगे, बारह छः से ऑनलाइन आवेदन दिया जाएगा, ठीक। और लास्ट डेट जो है इसका पच्चीस तक रखा गया, बारह छः दो हज़ार तेईस से आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, जो भी छात्र प्रोग्रामर के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, ठीक। यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपका सीबीटी एग्जाम होंगे, सौ नंबर का क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इग्नू के एमसीएस सिलेबस से आप लोग को क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Data entry operator, प्रोग्रामर IT IT girl के लिए सेम ही सिलेबस रखा गया, लेकिन प्रोग्रामर के लिए अलग रखे जाते हैं। सिर्फ इसमें आप लोग को एमसीक्यू एग्जाम होंगे, उसमें जो भी छात्र क्वालिफाई कर जाते हैं उसके बाद आप लोग का पैनल तैयार होंगे। सिर्फ एक स्टेप आप लोग को इसमें फॉलो करना पड़ेगा। इसमें सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन बारह छः दो हज़ार तेईस से रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप लोग का एग्जाम डेट आएंगे। एग्जाम का जो पैटर्न रहने वाले यहाँ पे आप लोग समझ गए होंगे, इग्नू के एमसीएस सिलेबस से रहने वाले हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसमें फिफ्टी परसेंट लाना अनिवार्य है, मतलब कम से कम आप लोग पचास नंबर भी लाते हैं तो क्वालिफाई कर जाएंगे। तो ये अपडेट था बेल्ट्रॉन की ओर से। बहुत जल्द न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो भी छात्र इंतजार कर रहे हैं आप लोग को भी बहुत जल्द मौका दी जाएगी। अभी प्रोग्रामर के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू किए जाएंगे बारह छः दो हज़ार तेईस से। इसके रिगार्डिंग अगर कोई भी कोर्स आते हैं तो आप लोग को प्रोवाइड करवा दी जाएगी। आप लोग चैनल पे बने रहिए और भी कोई क्वेश्चन चाहिए तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।